Hello everyone, welcome to my channel. मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की जो टॉपिक है इसमें हम सीखने वाले हैं एक बहुत ही प्यारा basket cake, जिसके जो बास्केट है इसको बहुत ही आसान तरीके से मैंने बना के दिखाया है। आप चाहे तो नोजल का यूज़ कर सकते हैं, आप आपके पास ना हो तो आप बिना नोजल के भी इस बास्केट को आसानी से बना सकते हैं। और जो फ्लावर मैंने इसमें यूज़ किया है वो बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, जिससे कि आप सबको इस फ्लावर को बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अगर आती भी है किसी किसी को तो थोड़ा सा प्रैक्टिस का ज़रूरत है, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो ये फ्लावर बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। और आगे चल के मैं व्हिप क्रीम से किस तरह से फ्लावर बनाते हैं उसका सारा डिटेल्स और व्हिप क्रीम का फ्लावर मेकिंग का मैं वीडियो लाने वाली हूँ। तो जो लोग भी नए आए हैं मेरे चैनल पे, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ अपने चैनल पे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे और आप देख पाएंगे मेरे वीडियोस को सबसे पहले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पे basket बनाऊंगी। तो जो basket है उसका कलर मैं रख रही हूँ चॉकलेटी कलर। तो इस तरह से मैं सबसे पहले कवर कर दूंगी केक को कलर से, मतलब जो हमारा चॉकलेट कलर की क्रीम मैंने रेडी किया है उससे मैं इसको एक को कवर कर दूंगी पूरा। जैसे कि मैं हर वीडियो में हर केक को इसी तरह से कलर करती हूँ। तो इसको अच्छे से हमें एजेस को शार्प कर लेना है, थोड़ा बहुत करने से ही हो जाएगा क्योंकि कवर हो जाएगा अभी। तो इसके बाद ये नोज़ल से हम एकदम जो हमारा टिप है वो एकदम ज़ीरो है, देखिए इस टिप से हम basket को बनाएंगे। आप चाहे तो जो पाइपिंग बैग है उसमें थोड़ा सा कट लगा के भी आप इस डिज़ाइन को कर सकते हैं, आपको नोज़ल की कोई ज़रूरत नहीं है basket बनाते हुए। तो इस तरह से पहले हम दो लाइनें ऊपर से नीचे तक खींचेंगे, उसके बाद लाइन के ऊपर से जो लाइनें दो हमने खींचे हैं उसके ऊपर से दो दो करके थोड़े थोड़े जगह छोड़ के दो दो करके चौड़ाई में हम लाइन बनाएंगे, थोड़ी सी जगह गैप छोड़ के हम बनाएंगे। आप चाहे तो basket नोज़ल का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, स्टार नोज़ल का भी यूज़ कर सकते हैं करके basket design जिस तरह से बनाना है basket design हमें उसी तरह से सेम उसी तरह से बनाना है। चाहे आप मेरे जैसे भी बना सकते हैं या फिर नोज़ल का यूज़ करके भी बना सकते हैं, जो मतलब स्टार नोज़ल है या basket नोज़ल है उसका यूज़ करके भी बना सकते हैं। और कलर आप कोई भी कलर आप अपने पसंद का रख सकते हैं। तो ये मैं एक जो डिज़ाइन बना रही हूँ ये बहुत ही प्यारा लगता है ये वाला basket, तो आप एक बार ट्राई करिएगा ज़रूर।
ये वाला नोज़ल ना हो तो बिना नोज़ल के भी आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो सेम इसी तरह से हमें बनाते जाना है। आपको नहीं पता है कि basket design कैसे डालते हैं केक के ऊपर तो इसका वीडियो मैंने बना के रखा है, डाल के रखा है चैनल पे। आप चाहे तो उसका चेक कर सकते हैं उसको, उस वीडियो को मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। ये देखिए, सेम इसी तरह से बनाते जाना है हमें। और जो सेकंड वाला लाइन मैंने बनाया है, जहाँ पे गैप था वहाँ से हमने चौड़ाई में लाइनें खींचना स्टार्ट किया है। ये देखिए, जहाँ गैप छोड़ा है हमने उसी जगह पे। और जिस कलर के आप डिज़ाइन डालें बास्केट, उसी कलर से पहले सेम कलर से केक को पूरा कवर कर लीजिएगा, क्योंकि थोड़ा-थोड़ा जो गैप दिख जाता है बास्केट बनाते टाइम, उस गैप को मतलब फील अगर ना हो, गैप दिखेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कलर सेम होने की वजह से उतना मतलब बुझाई नहीं देगा। तो चलिए बास्केट हमारा रेडी हो चुका है उधर। तो हमें सारा फ्लावर जो है, पहले सारा फ्लावर हम बना लेते हैं जो भी हम बास्केट में डालेंगे। यहाँ पे आप रोज़ का भी यूज़ करते हुए कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लाइट पर्पल कलर लिया है, एकदम लाइट। ये वाला नोज़ल का मैं यूज़ करूँगी, स्टार नोज़ल। बेस बनाने के बाद सेम उसी पर्पल कलर से मैंने एक बॉल जैसा गोल शेप में थोड़ा व्हिप क्रीम से बना लिया है। उसके ऊपर चारों तरफ से मैं उस गोल को जो बॉल जैसा हमने बनाया है व्हिप क्रीम से, उसको हम स्टार नोजल से स्टार बनाते हुए पूरा कवर कर देंगे इस तरह से। छोटा साइज़ का आप स्टार नोजल लीजिएगा। जस्ट गोल को हमें फील करना है, जो बॉल बनाया है उसको फील करना है, एकदम कवर कर देना है स्टार नोजल से स्टार बनाते हुए, जिस तरह से हम केक में स्टार बनाते हैं उसी तरह से। और जितने भी हमने गोल के ऊपर स्टार बनाया है उसको हर एक स्टार के जो बीच वाला हिस्सा होता है मिडिल, मिडिल में हम एक येलो कलर का डॉट लगाएंगे। हर एक स्टार पे, हर एक स्टार का जो मिडिल वाला हिस्सा है उसमें हम येलो कलर से डॉट लगाएंगे, जिससे कि ऐसा दिखेगा हमारा ये फ्लावर है, ठीक है। मतलब हर एक जो स्टार है अलग-अलग फ्लावर जैसा दिखेगा। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो इसको आप ट्राई करिएगा ज़रूर किसी भी फ्लावर केक में, बहुत ही ज़्यादा प्यारा दिखता है। तो ये रेडी हो गया है। इसको हम थोड़ा सा बेस लगा के प्लेट पे, उसके बाद हल्के हाथों से इसको उठा के हम रख देंगे। तो सारा सेम इसी प्रोसेस में हम बनाते जाएंगे। जितना आपको ज़रूरत हो उतना आप बनाइए।
बहुत ही आसान है इसको बनाना। ये देखिए, बस हमें स्टार लगाना है। एक सबसे पहले बेस लगा लेना है स्टैंड के ऊपर, उसके बाद एक राउंड शेप में इसको व्हिप क्रीम से बॉल जैसा बना लेना है और बॉल को कवर करना है स्टार से। और हर एक स्टार के मिडल में हमें येलो कलर के डॉट लगाना है। आप चाहे तो रेड कलर के भी डॉट लगा सकते हैं, ग्रीन कलर के भी डॉट लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको कंप्लीट कीजिए। सेम इसी तरह से बनाते जाना है। आपको जितना ज़रूरत हो केक के साइज़ के अकॉर्डिंग, मतलब आपके केक के ऊपर जितना फ्लावर चाहिए होगा फ्लावर केक को कवर करने के लिए, उतना फ्लावर आपको बना लेना है। मतलब इसी को नहीं बनाना है, हर टाइप का डिफरेंस टाइप का फ्लावर आप बनाएं। आपको जितना चाहिए होगा आपको उतना बनाना है। तो मैं यहाँ पे मोस्टली थ्री टाइप का फ्लावर आज दिखाने वाली हूँ। कलर डिफरेंस हो सकता है, लेकिन थ्री टाइप का कलर फ्लावर मैं अभी बनाऊंगी। कलर को अब अपने अकॉर्डिंग सेट करिएगा, आपको जिस तरह की कलर की फ्लावर चाहिए। तो मैंने यहाँ पे पिंक कलर का क्रीम लेके इस फ्लावर को बनाऊंगी। बहुत ही आसान है। पहले बेस लगा लेना है हमें इस तरह से। उसके बाद उसी नोज़ल से हम बेस के ऊपर थोड़ा सा राउंड शेप में हम हर एक पेटल्स को बनाएंगे इस तरह से। ये देखिए, इसको ज़्यादा लंबा नहीं करना है, राउंड शेप में घुमाते हुए हाथ को हमें इस तरह से बेस के ऊपर लगाना है। उसके बाद मिडिल में हम क्या करेंगे, रेड कलर की बड़ा वाला डॉट लगा देंगे। ये देखिए, तो इसी तरह से सेम आ, मैं कुछ फ्लावर बना लूँगी।
तो अभी हम एक बेस लगा लेंगे। मैंने यहाँ पे पर्पल कलर का क्रीम था तो मैंने उसी से बना लिया है, लेकिन यहाँ पे आप क्या करिएगा, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है कि मैंने अलग कलर से बेस बनाया है। जो कलर से आप फ्लावर बना रहे हैं उसी कलर से बेस बनाएं तो ज़्यादा अच्छा दिखेगा। मतलब मैंने यहाँ पे पिंक कलर का यूज़ करते हुए फ्लावर बनाऊंगी, तो आप पिंक कलर का ही क्रीम से बेस लगाएं। बाद में मुझे ऐसे भी ठीक है, लेकिन मुझे बाद में ये पसंद नहीं आया, ऊपर से दिख रहा था पर्पल कलर, तो मैंने बाद में ग्रीन कलर से इसको कवर कर दूंगी। तो हमें क्या करना है, बेस के ऊपर से वी शेप बना लेना है, एक बार राइट से एक बार लेफ्ट से बना के चार चौकोन जैसे होता है ठीक उसी तरह से भी लगाना है। उसके बाद तीन या चार लेयर हमें भी डबल डबल करके बनाना है। उसके बाद साइड से हमें जैसे हम रोज़ बनाते हैं सेम उसी तरह से थोड़ा सा छोटा रख के हम जो पेटल्स है हमारे थोड़ा सा छोटा रख के हम इसी तरह से सेम रोज़ के जैसे हाथ को घुमाते घुमाते हम इसको पूरा बनाएंगे। और अच्छा नहीं लग रहा था बोल के मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर ऐड किया है। आप अगर सेम कलर से करेंगे तो ग्रीन कलर ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसको भी हम रख देंगे। ये देखिए सेम कलर से ही हमें बेस बनाना है तो अच्छा दिखेगा हमारा फ्लावर और ज़्यादा। इस तरह से भी करके हमें बनाना है और चार रेडी करना है हमें भी, और उसी के ऊपर से डबल डबल लेयर लगाते हुए सेम और हम बनाएंगे तीन या चार, तीन से चार बार हम बनाएंगे इसी तरह से। I hope कि आप लोग समझ रहे हैं कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। उसके बाद ये देखिए जिस तरह से हम रोज़ बनाते हैं उसी तरह से बना के हम फ्लावर को जितना बड़ा आपको रखना है फ्लावर उतना बड़ा आप बनाएं और उतना आपको करते जाना है। तो अभी मैं थोड़ा सा केसर कलर क्रीम में ऐड करके अभी इस कलर से फ्लावर बनाऊंगी। पहले सेम बेस बना लेना है और इसको हम रोज़ बनाएंगे, ठीक है। पहला जो दो फ्लावर मैंने बनाया था थोड़ा सा बड़ा साइज़ का था, अभी हम सिंपली थोड़ा सा छोटा साइज़ का बनाएंगे उससे।
और हमें रोज़ जैसा ही बनाते जाना है, जिस तरह से हम रोज़ बनाते हैं एक रोज़ को, और सेम उसी तरह से हमें बनाना है। लेकिन इसमें मैंने दो कलर का ऐड किया है। पहले लाइट कलर से मैंने बना लिया है और थोड़ा उसको बनाने के बाद जो हमारा केसर कलर का क्रीम है उससे हम बनाएंगे। और लास्ट वाला लाइन हम उल्टे तरफ से लेंगे ताकि ये लास्ट वाला जो पेटल्स हमारा है फ्लावर का थोड़ा सा फैला हुआ दिखे। तो ये फ्लावर भी रेडी हो चुका है, तो इसको हम रख देंगे। सेम और एक हम फ्लावर बनाएंगे, लेकिन बिल्कुल छोटा बनाएंगे, ज़्यादा नहीं बनाएंगे हम इसको। बस ये रेडी हो चुका है, इसको भी हम रख देंगे। तो ये मेरा फ्लावर हो चुका है रेडी। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो आपको रखना है इस तरह की कलर तो आप इस कलर कॉम्बिनेशन में भी बना सकते हैं। अभी सारा जो फ्लावर है पहले मैं बास्केट में रख दूँगी। थोड़ा सा सेट करके जगह को देख के आपको रखना है फ्लावर को, ताकि हमारा बास्केट हरा भरा दिखे, एकदम भरा भरा दिखे, हरा भरा नहीं मतलब भर जाए एकदम अच्छे से, हर एक जगह गैप ना रहे, ठीक है। और छोटे छोटे फ्लावर को आगे के तरफ लगाना है ताकि दिखे, क्योंकि वो बिल्कुल छोटे हैं, बीच में डाल देंगे कहीं भी तो ये दिखेगा नहीं अच्छे से। ये देखिए इस तरह से सेट कर देना है आपको थोड़ा देख के। ये सारे फ्लावर मैंने रख दिया है। तो चलिए अभी जो बास्केट का ऊपर वाला हिस्सा है जो पकड़ने का, उसको हम बनाते हैं। और नीचे मैंने थोड़ा सा फ्लावर, सेम फ्लावर ही मैंने कुछ फ्लावर बना के नीचे भी थोड़ा लगा दिया है, रख दिया है, ताकि ये बास्केट थोड़ा सा और हाईलाइट हो जाए और ज़्यादा अच्छा दिखे। और जो हमारा पाइपिंग बैग है उसी को मैंने लीफ वाला कटिंग दे के इस तरह से हम कुछ लीफ भी ऐड कर देंगे, पत्तियाँ कुछ ऐड कर देंगे। लाइट केसर कलर से मैं इसकी पत्तियाँ बना रही हूँ। जहाँ भी आपको गैप दिखे वहाँ पे आप पत्तियाँ ऐड कर दें। ये देखिए प्यारा सा बास्केट हमारा रेडी हो चुका है। लेकिन उसका जो ऊपर वाला हिस्सा है जिसको हम पकड़ते हैं उसको अभी हम बनाएंगे। तो इस तरह से मैंने कुछ वायर लिया है। ये वायर मैंने ऑनलाइन मंगवाया था, जो हमारा फॉन्डेन या गम पेस्ट का फ्लावर बनाते टाइम काम में आता है। उसी वायर को मैंने अभी लेके शॉर्ट कट में बना रही हूँ। आप चाहे तो फॉन्डेन से भी इसका बना सकते हैं। जिस तरह से हम बालों में चोटी बनाते हैं सेम उसी तरह से फॉन्डेन से बना के उसको ड्राई करके फ्लावर के ऊपर इस तरह से इसको बना रख सकते हैं। पर मैंने यहाँ पे वायर का यूज़ किया है और ये वायर कवर किया हुआ है, पहले से ही कोटिंग किया हुआ है, तो अलग से इसको कवर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने इसको थोड़ा सा मोड़ के इसको रख दिया है और इसके ऊपर से मैं जिस कलर से बास्केट मैंने बनाया था, डिज़ाइन किया था, सेम उसी चॉकलेटी कलर से मैं जो डहनी मैंने वो ऊपर लगाया है उसके ऊपर हम इस तरह से रस्सी जैसा शेप दे के पहले कवर करने के बाद क्रीम से उसके बाद इस तरह से हम बनाते जाएंगे ताकि ये रस्सी जैसा दिखे, हमारा बास्केट के साथ मैच हो जाए और प्यारा लगे हमारा बास्केट। तो आप बिना नोज़ल के भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन धीरे-धीरे करना है आपको सावधानी के साथ ताकि फ्लावर के ऊपर क्रीम ना गिरे। आप चाहे तो इसको फ्लावर को ऐड करने से पहले भी बास्केट में ऐड कर सकते हैं, पर मैंने बाद में किया है फ्लावर को सजा लेने के बाद। ये हमारा बास्केट हो गया है कंप्लीट। आप चाहे तो इस तरह से बर्थडे स्टिक भी लगा सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा बास्केट हमारा रेडी हो चुका है। तो flower basket cake हो गया है रेडी। आई होप वीडियो पसंद आया होगा आप सबको। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।